नमः संस्कृताय। मेरे प्यारे छात्रों, आपको कक्षा नौ की संस्कृत में पढ़ा रहा हूँ। कल आपको अस्माकं राष्ट्रीय प्रतीकानि के विषय में मैंने पढ़ाया था, उस पाठ को पूरा किया। उसका जो प्रश्न प्याज का प्रश्नोत्तर है उसको मैं आपके पास भेज दूंगा पीडीएफ के माध्यम से, आप लोग उसको अपने फेयर में उतार लेंगे। आज हम चलते हैं पद्यपीयूषम की ओर। पद्यपीयूषम में सबसे पहले मंगलाचरण है। किसी भी ग्रंथ की जो शुरुआत की जाती है मंगलाचरण की, तो इसमें पांच श्लोक हैं। एक दिन मैंने चार श्लोकों को बताया भी था, लेकिन आज फिर से आप उन पांचों श्लोकों को देख लें। कह रहे हैं, कहा गया है, पहला श्लोक है ओम आनो भद्राः क्रतवो यन्तु विश्वतः, आनो भद्राः क्रतवो यन्तु विश्वतः। देखिए, वेद में जो उपसर्ग होते हैं वो आगे पीछे हो जाते हैं। इसमें कोई जरूरी नहीं है कि बगल में ही, शब्द के बगल में ही आगे ही रखे जाएं, वो कहीं भी रखे जा सकते हैं। ऐसा वैदिक व्याकरण जो है उसमें बताया गया है। करें आयांतु, यह जो उपसर्ग है यंतु शब्द के पहले का है। आयांतु माने आए, विश्वतः माने चारों ओर से, नो माने हमारे लिए, भद्र माने कल्याणकारी, कृतवः माने संकल्प या विचार। हमारे लिए जो कल्याणकारी विचार हैं, भद्राः कृतवः, जो कल्याणकारी विचार हैं, वो आयांतु माने आए, विश्वतः माने चारों ओर से, सब ओर से। विश्व का शब्द है, विश्वतः शब्द बना हुआ है। चारों ओर से या सब ओर से जो हमारे लिए जो कल्याणकारी विचार हों, संकल्प हों, वो सब ओर से आए, हमको प्राप्त हों। देखिए दूसरा है, भद्रम कर्णेभिः शृणुयाम देवाः भद्रम पश्येमाक्षभिर्यजत्राः। भद्रम कर्णेभिः शृणुयाम देवाः भद्रम पश्येमाक्षभिर्यजत्राः। भद्रम माने कल्याणकारी, कर्णे भी माने कानों के द्वारा, शृणुयाम सुना जाए, देवा माने हे देव, हे परम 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 पिता पिता परम पिता परमात्मा, जो कल्याणकारी चीजें हैं उन्हीं को मैं कानों के द्वारा सुनूं। अभद्रम पश्येम अक्षभिर, यजत्राः, यजत्राः माने जो उपासना करने वाले हैं, की है उसी चीजों को भद्रम पश्ये अच्छभिर, अच्छभी माने आंखों से, भद्रम माने कल्याणकारी चीज, पश्येम माने मैं देखूं, जो कल्याणकारी चीजें हैं उन्हीं को मैं अपने आंखों से देखूं। फिर से देख लीजिए, भद्रम कर्णे भी शृणुयाम, भद्रम कर्णे भी शृणुयाम, भद्रम माने कल्याणकारी, कर्णे भी माने कानों के द्वारा, शृणुयाम माने सुनूं, देव, देव सम, हे देवता, हे परम पिता, परमपिता परमात्मा उपासना करने वाले बता रहे हैं, हे ईश्वर की जो उपासना करने वाले हैं वो लोग बता रहे हैं, ऋषियों मुनियों ने ईश्वर की जो उपासना करने वाले हैं वो कह रहे हैं कि हे परमपिता परमात्मा, भद्रम करने भी शृणुयाम, जो कल्याणकारी चीजें हैं उसको मैं कानों से सुनूं, और भद्रम पश्येम, पश्येम अच्छ भी आंखों के द्वारा मैं कल्याणकारी चीजों को ही देखूं। दूसरा देख लीजिए, मधुनक्तमुतो ससो मधुमत् पार्थिवं रजः मधुधौरस्तु नः पिता मधुमान्नो वनस्पतिर्मधुमान् अस्तु सूर्यः माध्वीर्गावो भवन्तु नः। मधुनक्तम उससो, उससः मधु नक्तम उत्सः, कह रहे मधु माने आनंद देने वाली या कल्याण करने वाली, नक्तम माने रात्रि, उत माने और, उत्साह माने दिन, रात और दिन मधुम भवती, मधु होवे, कल्याणकारी होवे। और मधुमत पार्थिवम रजः, मधुमत पार्थिवम रजः, पार्थिवम इस, इसलिए धरती के लिए कहा गया है। धरती की इस पृथ्वी का जो रजः माने कण है, धूल है, ओ मधुमत होवे, हमारे लिए कल्याणकारी होवे। म-, जो माता धरती को माता कहा गया है, तो माता धरती का जो की दो धूल है वो हमारे लिए कल्याणकारी हो। और कह रहे हैं दूसरा, मधुधौरतु न पिता, मधुधौरस्तु न पिता, न माने हमारे लिए, धौ अस्तु पिता, पिता आकाश जो है वो हमारे लिए मधु माने कल्याणकारी होवे।
मधुमान्नो वनस्पतिर, मधुमान्नो वनस्पतिर, नो माने हमारे लिए, मधुमान माने कल्याणकारी हो क्या? वनस्पतियां, जो ये पृथ्वी पर जड़ी बूटियां हैं, वनस्पतियां हैं, पेड़ पौधे हैं, ये हमारे लिए कल्याणकारी होवे। और मधुमान अस्तु सूर्यः, ये जो सूर्य देवता हैं प्रातःकालीन जिससे पूरी धरती की जो ये है ये चल रही है, इन सूर्य के द्वारा जो ये समय चल रहा है, यह भी हमारे लिए कल्याणकारी हो। माध्वी गावो भवन्तु नः, हम लोगों के लिए जो गावा मने गायें हैं वो माध्वी हो मने अत्यधिक दूध देने वाली होवें। ठीक, समझ में आ गई बात? ऋग्वेद से आया है श्लोक। तीसरा है आप ऋग्वेद का, संगच्छध्वं संवदध्वं सम ओ मनांसि जानताम समानो मंत्रः समीतिः समानी समानं मनः सह चित्तमेखां। संगच्छध्वं संवदध्वं सम ओ मनांसि जानताम समानो मंत्रः समीतिः समानी समानं मनः सह चित्तमेषां। देख लें इसको। संगच्छध्वं मने साथ साथ चले, शम मने साथ साथ, गच्छध्वं मने चले, संवदध्वं और साथ साथ समान भाव से हम बोले। हम दोनों लोग, कौन कह रहा है? बदध्वम मध्यम पुरुष, गुरु और शिष्य प्रार्थना कर रहे हैं परमात्मा से, परमपिता से कि हे परमपिता, हम लोग साथ साथ चले और साथ साथ संभाव से ही बोले। और कह रहा है सम ओ मनांसी जानताम, हम लोग जो हैं अपने विचारों को, मन को समान रूप से जाने, समझें। सम ओ मनांसी जानताम, साथ साथ मन को, वो हमारे मन में क्या है उसको मैं ओह जान लें, उनके मन में क्या है इसको मैं जानूं, मन की बातों को समझूं। आगे देखिए क्या कह रहा है, बड़ी सुंदर बात कह रहा है। समानो मंत्र समिति, समिति ही समानी समानम मनः सह चित्तमेषां समानो मंत्रः समिति समानी समानम मनः सह चित्तमेषां।
समानो मंत्र, मंत्र जो है, मंत्र माने होता है विचार, विचार जो हैं वो हमारे समान होवे, एक दूसरे के विपरीत न होवे। हम लोगों के विचारों को समझें, वो हमारे विचारों को समझे हो, अर्थात विचार हमारे एक समान हो, समानो मंत्र। अब आगे कह रहा है समिति ही समानी ही मनः सह चित्तमेषाम, सह चित्तमेषाम चित्तम एसाम, यह जो मेरा मन है, चित्तम मेरा चित्त जो है, ऐसा माने इनका जो मन है वो भी, समिति माने सभा और समानी माने एक समान, मन माने मन। अर्थात हमारी जो सभाएं हैं, जो हमारी समिति है, समिति है, हमारी जो सभाएं हैं वो भी समान होवें। ये नहीं कि हम अलग सभा करें, आप अलग सभा करें, हमारी सभाएं भी समान हो तथा चित्त भी मेरा समान होवे। चित्तम एसाम समानः, मेरा चित्र भी एक समान हो, मेरे मन भी एक समान हो। ठीक चौथा श्लोक आया है, सुखारथिरस्वान्योयन् मनुष्यान्ने नीयते सुभिर्वाजिन युव प्रतिष्ठं यज्जिरं जविष्ठं तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु। देखिए, यह जो मूर्धन्य सा है इसको वेद में खा पढ़ा जाता है। व्याकरणिक जो वैदिक व्याकरण है, ये मूर्धन्य सा जो जहाँ पर आता है इसको खा पढ़ते हैं। इसलिए सुखारथिरस्मान्यो मनुष्य यन्मनुष्यान्ने नीयते भी खुभिरवाजिनायुव हृत्प्रतिष्ठं यजिरं जविष्ठं तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु। तवर्ग के पहले अगर मूर्धन्य सा आता है तो वह सा पढ़ा जाएगा और शेष के साथ आता है मूर्धन्य सा तो ओखा पढ़ा जाता है। वैदिक व्याकरण के नियमानुसार ऐसा बोलने की प्रथा है, बताया गया है। अब आइए अर्थ को देखते हैं। सुखारथिरस्वान्यून्यन् मनुष्यान्ने नीयते सुवाजिनयुव प्रतिष्ठं यजिरं जविष्ठं तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु। बता रहे हैं कि परमात्मा से प्रार्थना की जा रही है, परमपिता परमात्मा सुखारथिरस्वान्यु, सुखारथि रस्वान्यु, जैसे सुंदर सारथी, सुसारथी, सुसारथी सुसारथी, जैसे सुंदर सारथी जो होता है, रथ को चलाने वाला जो होता है, अश्वभि अभिशुभि वाजिना, अभिशुभि वाजिन, अभिशुभि कहते हैं, अभिशुभि माने लगाम के द्वारा। देखिए घोड़ों को काबू में रखने के लिए लगाम लगाई जाती है ना, उसको अशुभि माने लगाम होती है। वाजिनः तीव्रगामी या शक्तिशाली घोड़े जो होते हैं उनको वाजिनः कहते हैं, वाजी कहते हैं। वाजी माने घोड़ा होता है ना, लेकिन वाजिना शब्द संस्कृत में तीव्रगामी शक्तिशाली जो घोड़े होते हैं उनके लिए वाजिना का प्रयोग, और सारे सामान्य घोड़ों के लिए अश्व का प्रयोग होता है। तो कह रहे हैं जैसे सुंदर सारथी जो होते हैं तीव्र शक्तिशाली घोड़ों को अपने लगामों से बस में कर लेते हैं, उसी तरह से यू शब्द आ गया, उसी तरह मनुष्य और अपने नियते अपने सही मार्ग पर उन घोड़ों को, रथ को ले जाते हैं। सुंदर सारथी शक्तिशाली घोड़ों को लगामों के माध्यम से बस में करके, नियंत्रित करके उनको सही राह पर अपने मार्ग में गंतव्य की ओर तक ले जाते हैं। ठीक उसी तरह से ही मनुष्यों को भी है परमपिता परमात्मा नियंत्रित करके मेरे हृदय में जो अच्छे विचार हैं उनको प्रतिष्ठित करके, कल्याणकारी विचारों से पूरित करके क्या करें, हित प्रतिष्ठम, मेरे हृदय में प्रतिष्ठित होकर अच्छे विचार को, हित प्रतिष्ठम, मेरे हृदय में अच्छे विचार को प्रतिष्ठित करे। यज्जवीरम जविष्ठम, यद यद अजिरम जविष्ठम, जो कभी अजीर शब्द कहते हैं जिसको जो कभी बूढ़ा न हो, अर्थात हमेशा युवक बना रहे, अर्थात बुढ़ापा को छीन करके, अर्थात मुझे युवक नव युवक बना करके, और जविष्ठम कहते अत्यंत तीव्र चलने वाले, जो सुंदर मेरा मन है उसको, उसमें सुंदर सुंदर कल्याणकारी कारी विचार, शिव संकल्प मस्तु माने कल्याणकारी विचारों को भर करके आप उसी तरह से मुझको भी सही राह पर ले चलें। हे परम पिता परमात्मा, जिस प्रकार सुंदर सारथी जो होता है शक्तिशाली घोड़ों को लगामों से बस में करके तो सही रास्ता पर ले जाता है, उसी तरह से हे परमात्मा मेरा मन भी जो बड़ा शक्तिशाली है, घोड़े की तरह है, जिधर देखो उधर भागता रहता है, उसको सुंदर नए नए हमारे हृदय में सुंदर मन में अच्छे कल्याणकारी विचारों को प्रतिष्ठित करके न कभी आने वाले बुढ़ापा को दूर कर, अर्थात बुढ़ापा को दूर करके, अर्थात मुझे नवयुवक की तरह हमेशा बनाए रख करके तीव्रगामी मन को सही राह पर ले चलें।
अब आइए अगला देख लीजिए, कहा गया है, यो भूतम च भव्यम च सर्वं यश्चाधितिष्ठति स्वर्यस्य च केवलं तस्मै ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः। अथर्ववेद का श्लोक है, बड़ा सुंदर श्लोक है, देख लीजिएगा। यो भूतम च भव्यम च सर्वं यश्चाधितिष्ठति स्वर्यस्य च केवलं तस्मै ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः। यो भूतं च भव्यं च सर्वं यश्चाधितिष्ठति स्वर्यस्य च केवलं तस्मै ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः। चार छः दस बार आप पढ़ेंगे, धीरे धीरे आपको अभ्यास बन जाएगा। और फिर पांचों श्लोक बड़े महत्वपूर्ण हैं, इनको याद कर लीजिए। अब आइए देखिए, कह रहा है यो भूतम च भव्यम च सर्वं यश्चाधितिष्ठति। यह माने जो, भूतम, भूत कहते हैं जो हो चुका है अतीत को, अभव्यम माने जो होगा आगे भविष्य को, अधितिष्ठति, अधितिष्ठित माने उपस्थित रहता है। जो भूतकाल में उत्पन्न है हुए हैं तथा जो भविष्य काल में उत्पन्न होंगे वो सभी पदार्थों में अधिष्ठाता है, सभी पदार्थों में विद्यमान रहता है। अधिष्ठति वो हर में रहता है। जो बीत चुका है, जो हो गया, किसने करा? परमात्मा ने किया। जो होगा वो भी किस कौन करेगा? परमात्मा करेगा। सब में परमात्मा का निवास है, विद्यमान है। और कह रहे हैं कि देखिए, सर्वस्य च केवलम तस्मै ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः। स्वर्यस्य, स्वर माने होता है स्वर्ग को, जिसके द्वारा स्वर्ग की प्राप्ति होती है, जिस परम पिता के द्वारा परम पद की प्राप्ति होती है, ऐसे ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः। ज्येष्ठाय माने जो सबसे महामहिम है, जो सबसे बड़ा है, ज्येष्ठ है, ऐसे महामहिम परम ब्रह्मणे नमः परब्रह्म को नमः माने मैं नमस्कार करता हूँ। इस प्रकार से आज मैंने आपको मंगलाचरण के पांचों श्लोकों को की व्याख्या किया। आप लोग इसको ध्यान से इस व्याख्या को देख लें और इनके अर्थों को लगा लें और इन सारे श्लोकों को तैयार कर लें। इसका जो प्रश्नवत अभ्यास है इसको पीडीएफ के माध्यम से आपको भेज दिया जाएगा। धन्यवाद।